हेलो एवरीवन, अब आज हम अपने सबसे पहले आज हम बात करते हैं अपने डेटा के बारे में। आंकड़े, आंकड़े क्या होते हैं? आप सभी ने जो हम पुस्तकें देखते हैं, पत्र पत्रिकाएं देखते हैं, उसके अंदर हम आंकड़ों को देखते हैं, ठीक है। जब हम अपने आंकड़ों को देखते हैं तो उन्हीं आंकड़ों के माध्यम से हम किसी मानचित्र को तैयार कर सकते हैं, किसी सवाल को सॉल्व करते हैं, तो वो आंकड़े हमें कहाँ से और कैसे प्राप्त होते हैं। आंकड़े होते क्या है कि किसी भी निर्धारित उद्देश्य की पूर्ति हेतु, किसी भी अपने उद्देश्य की पूर्ति हेतु एक सुव्यवस्थित ढंग से जो हम संख्याओं को एकत्र करते हैं, उन संख्याओं को ही क्या कहते हैं हम, आंकड़े कहते हैं, ठीक है। आंकड़े आपके दो प्रकार के होते हैं, पहला है आपके प्राथमिक आंकड़े, प्राइमरी डेटा, और दूसरे है आपके द्वितीयक आंकड़े, सेकेंडरी डेटा। प्राथमिक आंकड़े वो होते हैं जिसमें अनुसंधानकर्ता द्वारा वो स्वयं में किसी क्षेत्र विशेष में जाके भ्रमण करके और वहाँ से प्रथम बार जो आंकड़े एकत्रित करते हैं, संग्रहित करते हैं, वो हमारे प्राथमिक आंकड़े होते हैं। प्राथमिक आंकड़ों के अंदर आपके जैसे जनगणना के आंकड़े ले लीजिए आप, जो हम अपनी रिसर्च करते हैं, रिसर्च के अंदर जो हम अपने आंकड़े एकत्र करते हैं वो आंकड़े ले लीजिए आप। जो हम बारहवीं कक्षा के अंदर अपनी फील्ड सर्वे की एक रिपोर्ट तैयार करते हैं सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित, वो सर्वे आप प्राथमिक आंकड़े में ले लीजिए। तो जो आंकड़े हम स्वयं किसी क्षेत्र विशेष में जाके कलेक्ट करते हैं, एकत्र करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, आपके प्राथमिक आंकड़े कहलाते हैं। प्राथमिक आंकड़े के अंदर आपकी ये तीन विधियां आती है, पहली है व्यक्तिगत प्रेक्षण, दूसरी है गहन साक्षात्कार और तीसरी है आपकी प्रश्नावली। व्यक्तिगत प्रेक्षण होता है कि कोई व्यक्ति किसी क्षेत्र विशेष में स्वयं भ्रमण करके वहाँ की वस्तुओं के बारे में, वहाँ के स्थान विशेष के बारे में, वहाँ की क्लाइमेट के बारे में, भौगोलिक अवस्थिति स्थिति के बारे में क्या करता है, स्वयं अध्ययन करता है। जब स्वयं वहाँ भ्रमण करके उन चीज़ों का एनालिसिस करता है, अध्ययन करता है, तो वो आपके किस में आते हैं, व्यक्तिगत प्रेक्षण में आते हैं। जैसे कि हम रिसर्च की तैयारी करते हुए तो अपन रिसर्च से रिलेटेड जो भी हमें डेटा चाहिए होता है उस प्लेस में जाके, उस प्लेस पर जाकर वहाँ पर हम एनालिसिस करते हैं और वहाँ से संबंधित आंकड़ों को हम खुद क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, व्यक्तिगत प्रेक्षण विधि में आता है। दूसरा है आपकी इसमें गहन साक्षात्कार विधि। गहन साक्षात्कार के अंदर किसी क्षेत्र विशेष में जाकर हम वहाँ के व्यक्तियों के से वार्तालाप के द्वारा, बातचीत के द्वारा वहाँ से क्या करते हैं, वहाँ की इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। जैसे कि हम किसी भी फील्ड का अध्ययन कर रहे हैं, किसी फील्ड का सर्वे कर रहे हैं, तो वहाँ जो रहने वाले व्यक्ति है वहाँ जाकर उनसे हम बातचीत करेंगे, जिसमें प्रश्नावली का उपयोग नहीं होता है। प्रश्नावली क्या होती है, जैसे कि हम किसी एग्ज़ाम को भी दे रहे हैं, आज हमारा जो क्वेश्चन पेपर आता है उसके अंदर भी हमारे को क्या मिलते हैं, कई प्रकार के क्वेश्चन मिलते हैं, question number one, question number two, question number three. तो उनके हमें क्या करने होते हैं, आंसर्स देने होते हैं, ठीक है। हमें एक क्वेश्चन पेपर मिलता है जिसका हमें आंसर देने होते हैं। लेकिन गहन साक्षात्कार विधि के अंदर आपकी प्रश्नावली का प्रयोग नहीं होता। इन दोनों में यही अंतर है कि यहाँ पर प्रश्नावली का प्रयोग नहीं होता और प्रश्नावली वाली विधि में प्रश्नावली का प्रयोग होता है। गहन साक्षात्कार जो आपकी विधि है वो अशिक्षित लोगों के लिए सबसे अच्छी रहती है। जैसे कि आज हम लोग हैं, हम वहाँ जाकर जिन व्यक्तियों से वहाँ के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं उनसे अगर हम बातचीत के द्वारा जानकारी प्राप्त करेंगे तो हम वो हमें जो भी इंफॉर्मेशन देंगे उसे हम खुद ही अपनी प्रश्नावली में क्या कर देंगे, एंटर कर देंगे। जबकि जो शिक्षित लोग हैं, शिक्षित लोगों को हम अपनी प्रश्नावली, तैयार की हुई प्रश्नावली दे सकते हैं और वो खुद हमें उसके अंदर अपने उन क्वेश्चंस का आंसर भर के दे देंगे। जैसे कि हम वहाँ जाने वाले लोगों से पूछते हैं कि आपके यहाँ पे घर में कितने सदस्य हैं, बच्चे कितने हैं, वृद्ध कितने हैं, यहाँ पर जो आपकी, जैसे मान लीजिए हम एक पुष्कर एक क्षेत्र है, पुष्कर का अध्ययन करना चाहते हैं तो वहाँ के बारे में हम पूछेंगे कि यहाँ पे आपकी मिट्टी किस प्रकार की है, यहाँ की जलवायु किस प्रकार की है, यहाँ पर आपकी जो कुल जनसंख्या लगभग लगभग जो है आपको कितनी रहेगी, आपके घर में कितने बच्चे हैं, कितने वृद्ध इंसान हैं, कितने आपके यहाँ पे कार्यशील जनसंख्या मतलब काम करने वाले जो व्यक्ति है वो कितने हैं। उसके अलावा हम वहाँ पे पूछेंगे कि यहाँ पे आपकी सिंचाई के साधन क्या है, यहाँ पे आपकी खेती बाड़ी कैसी है, आपका पशुधन क्या है, आपके घर में कितने गाय हैं, भैंसें हैं, यहाँ पर आसपास में कोई कुआँ है कि नहीं है, यहाँ पे बिजली की व्यवस्था कैसी है, यहाँ पानी की व्यवस्था कैसी है, यहाँ का परिवहन कैसा है, यहाँ की सड़कें कैसी है। तो ये सब जो तमाम जानकारियाँ हैं वो सारी जानकारी हम उस व्यक्ति विशेष से जब वार्तालाप के द्वारा प्राप्त करते हैं तो वो आपकी गहन साक्षात्कार में आती है, जो कि अशिक्षित लोगों के लिए एक अच्छी विधि है। जबकि प्रश्नावली के अंदर हम खुद उनको एक पेपर दे देते हैं जिसके अंदर कई प्रश्नों की प्रश्नावली अपनी तैयार होती है और वो उसके अंदर हमें आंसर फीड करके देते हैं। ये शिक्षित लोगों के लिए एक अच्छी विधि है। आगे हम बात करते हैं अपने द्वितीयक आंकड़ों की। द्वितीयक आंकड़े क्या होते हैं, जिसमें कि आपके जो आंकड़े हैं वो प्रकाशित या अप्रकाशित स्रोत के द्वारा हमें प्राप्त होते हैं। मतलब उसमें आंकड़े स्वयं जाकर या आपके आंकड़े जो होते हैं वो प्रथम बार संग्रहित ना करके किसी प्रकाशित या अप्रकाशित स्रोत के माध्यम से हमें प्राप्त होते हैं तो वह हमारे द्वितीयक आंकड़े कहलाते हैं, secondary data कहलाते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपकी पुस्तकें हैं, पत्र पत्रिकाएँ हैं, अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन है, राष्ट्रीय प्रकाशन है, तो जो आपके पहले से ही प्रकाशित स्रोत हैं जहाँ से हमको आंकड़े प्राप्त हो रहे हैं, जैसे कि आपकी ट्वेल्थ क्लास की किताबें ले लीजिए, आपकी किताबों में आपको कई प्रकार के डेटा मिलेंगे, तो वो हमारे क्या होंगे, secondary सोर्स होंगे, secondary आंकड़े होंगे आपके। तो ये आंकड़े आपके प्रकाशित और अप्रकाशित स्रोत के माध्यम से प्राप्त होते हैं, जिसमें प्रकाशित के अंदर आपकी पत्र पत्रिकाएं, पुस्तकें आदि आ जाएंगी और अप्रकाशित स्रोत के अंदर आप किसी दूसरे व्यक्ति या किसी दूसरी संस्था से हम उस आंकड़ों को प्राप्त करते हैं। ये आपके क्या कहलाते हैं, द्वितीयक आंकड़े। तो प्राथमिक और द्वितीयक आंकड़ों में यही अंतर है। प्राथमिक आंकड़े जो प्रथम बार स्वयं जाके संग्रहित किए जाते हैं और द्वितीयक आंकड़े जो हमें किसी दूसरे व्यक्ति, संस्था या किताबों, पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से हमें प्राप्त होते हैं। आगे हम बात करते हैं सांख्यिकी श्रेणियों की। सांख्यिकी श्रेणियां हैं आपकी गुणधर्म के अनुसार और दूसरी आपकी रचना विधि के अनुसार। गुणधर्म के अनुसार आप देखेंगे पहली श्रेणी आपकी काल श्रेणी। काल श्रेणी के अंदर हम समय का उपयोग करते हैं। आपको जब भी कई जो आपके माध्य के, माध्यिका के, बहुलक के आपके कई जो स्टैटिकल क्वेश्चंस होते हैं उसके अंदर जो आपको एक सारणी दी हुई होती है, उस सारणी के अंदर अगर समय का उपयोग किया जाता है, वर्ष का, जैसे कि आप इधर देखिए 2001, 2011, 2021, यहाँ पे किसका उपयोग किया जा रहा है, समय का उपयोग किया जा रहा है, वर्षों का उपयोग किया जा रहा है। तो जहाँ आपका काल का, समय का उपयोग होता है तो वो श्रेणी आपकी कौन सी कहलाती है, काल श्रेणी कहलाती है। स्थानिक श्रेणी होती है कि भौगोलिक अवस्थिति के आधार पर अगर कहीं पर आपकी भौगोलिक अवस्थिति से संबंधित भौगोलिक डेटा आपके कहीं आते हैं तो वो डेटा जो आपके होते हैं वो स्थानिक श्रेणी के अंदर आते हैं। परिस्थिति श्रेणी होती होती आपकी, जैसे आपके आयु से संबंधित जो आंकड़े हो गए या आपके व्यवसाय के अनुसार जो जनसंख्या है कि कितनी जनसंख्या आपकी किस किस व्यवसाय में लगी हुई है, कि जैसे प्राथमिक व्यवसाय में कितनी जनसंख्या है, द्वितीयक व्यवसाय में कितनी है, तृतीयक व्यवसाय में कितनी है, व्यवसाय के अनुसार जो आपके जनसंख्या के आंकड़े हो गए या आपके आयु से संबंधित जो आंकड़े हो गए वो आपकी किस श्रेणी के अंदर आते हैं, आपकी परिस्थिति श्रेणी के अंदर आते हैं। आपको इस चीज़ को मैं आगे और अपने नोट्स के माध्यम से अच्छे से बताऊंगी। अभी आप इस चीज़ों को ध्यान रखिए कि काल श्रेणी, स्थानिक श्रेणी और परिस्थिति श्रेणी। आगे हम बात करते हैं रचना विधि के अनुसार आपके व्यक्तिगत श्रेणी, Individual series. व्यक्तिगत श्रेणी के अंदर आपके क्या होता है, एक्स सीरीज दे रखी होती है। इसके अंदर हमारा क्या होता है, ओनली एक्स सीरीज दे रखी होती है कि जैसे एक्स सीरीज में आपके यहाँ पे चार, छः, आठ, दस इस प्रकार से आपकी क्या दे दी, ओनली एक्स सीरीज दे दी कि आपकी मान लीजिए कुछ विद्यार्थी हैं, आपकी कक्षा के कुछ विद्यार्थी हैं जिनके किसी के चार नंबर है, किसी के छः नंबर है, किसी के आठ नंबर है, किसी के दस नंबर है, तो ये आपकी क्या है, X series, only X series दे रखी होती है। तो आपकी कौन सी सीरीज है, व्यक्तिगत श्रेणी है, Individual series है। दूसरी आपकी श्रेणी आती है खंडित श्रेणी, जिसको हम कहते हैं Discrete series. खंडित श्रेणी के अंदर आपके एक्स और एफ दोनों होते हैं। यहाँ पर आपका एक्स है और यहाँ पर आपका एफ है। इसके अंदर क्या होता है कि जैसे कि मान लीजिए इस प्रकार से आपने लिख दिया, ठीक है, तो इसमें एक्स और एफ दोनों सीरीज होती है। इसमें ऐसा इसलिए खंडित श्रेणी कहता है कि जैसे मान लीजिए आपके चार विद्यार्थी हैं, आपके चार स्टूडेंट्स हैं जिनके कि आठ नंबर हैं, आपके तीन स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके कि चार नंबर हैं, आपके दो स्टूडेंट्स हैं जिनके कि पाँच नंबर है और आपके एक स्टूडेंट ऐसा है जिनके कि छः नंबर है। अगर आपके कक्षा में मान लीजिए कुछ विद्यार्थियों के सेम नंबर आ रहे हैं, जैसे तीन विद्यार्थी है, तीनों के चार चार नंबर है, चार विद्यार्थी ऐसे हैं जिनके चारों के आठ आठ नंबर है, ठीक है, तो इन श्रेणी को, इस श्रेणी को आपको खंडित में बदलने के लिए आपके एक्स और एफ का उपयोग किया जाता है, जिसको हम खंडित श्रेणी या Discrete series कहते हैं। नेक्स्ट आपकी आती है अखंडित श्रेणी, सतत श्रेणी या Continuous series. अखंडित श्रेणी में हम वर्गों को लेते हैं, जैसे कि आप मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिया जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस और यहाँ पे मैंने लिख दिया इधर पाँच दस छः, ठीक है। तो जहाँ पर आपके वर्ग होते हैं जैसे ज़ीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, और उसके नीचे आपकी क्या दे रखी होती है, आपकी फ्रिक्वेंसी दे रखी होती है, आवृत्ति दे रखी होती है। तो ये कौन सी श्रेणी कहलाती है आपकी, अखंडित श्रेणी कहलाती है, ठीक है। तो तीनों सीरीज़ में ये अंतर है, व्यक्तिगत श्रेणी में ओनली एक्स सीरीज़ होती है, खंडित श्रेणी में एक्स और एफ सीरीज़ होती है, अखंडित श्रेणी में वर्ग होते हैं और वर्ग के साथ में एफ सीरीज़ होती है, जैसे कि ये आपकी एफ है और इसको हम कहेंगे हिंदी में आवृत्ति या फ्रिक्वेंसी। नेक्स्ट आपका केंद्रीय प्रवृत्ति के माप। केंद्रीय प्रवृत्ति के माप में आपके माध्य, माध्यिका और बहुलक, ये तीनों चीज़ें आ जाएगी। अर्थमेटिक मीन क्या है, मीडियन क्या है और मोड क्या है। केंद्रीय प्रवृत्ति के माप पे जैसे कई बार आपके क्वेश्चन में बन जाता है कि ऑब्जेक्टिव के अंदर कि निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है। आपके जैसे दे दिए, मान लीजिए माध्य दे दिया, माध्यिका दे दिया, बहुलक दे दिया या लास्ट आपका प्रमाप विचलन दे दिया। तो आपके इन चारों में से राइट आंसर कौन सा होगा, प्रमाप विचलन। मतलब माध्य भी आपका केंद्रीय प्रवृत्ति का माप है, माध्यिका भी है, बहुलक भी है, लेकिन केंद्रीय प्रवृत्ति का माप कौन सा नहीं है आपका, प्रमाप विचलन नहीं है। तो इस प्रकार से भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं कि माध्यिका है, माध्यिका क्या है, बहुलक क्या है, ठीक है। अब हम इसी सब चीज़ों को जो हमने अभी आंकड़े पढ़े हैं, जो अभी सांख्यिकी श्रेणियां पढ़ी हैं, इन सब चीज़ों को अपने नोट्स के माध्यम से आगे पढ़ेंगे। तो आगे हम अपने नोट्स की तरफ चलते हैं। आगे हम देखते हैं हमारा इसमें collection of data and analysis अपने नोट्स के माध्यम से आंकड़ों का एकत्रीकरण एवं विश्लेषण। सबसे पहली चीज़ है कि आंकड़े, डेटा क्या होते हैं।
पूर्व निर्धारित उद्देश्य की पूर्ति हेतु सुव्यवस्थित ढंग से संग्रह कर गणितीय रूप में प्रदर्शित संख्याओं को हम आंकड़े या समंक कहते हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जो हमारे किसी उद्देश्य की पूर्ति हेतु हम जब गणितीय रूप से संख्याओं को एकत्र करते हैं तो वो हमारे क्या कहलाते हैं, आंकड़े कहलाते हैं। आगे है आपका इसमें आंकड़ों के प्रकार एवं स्रोत, सोर्स एवं Types of data. पहला है आपके प्राथमिक आंकड़े, प्राइमरी डेटा, जिनको हम मौलिक आंकड़े भी कहते हैं। ऐसे आंकड़े जो अनुसंधानकर्ता व्यक्ति या संस्था द्वारा प्रथम बार संग्रहित किए जाते हैं उन्हें हम प्राथमिक आंकड़े कहते हैं। अब प्राथमिक आंकड़ों की विधियां, पहली है व्यक्तिगत प्रेक्षण, जिसमें मैंने अभी आपको बताया था कि जब हम स्वयं क्षेत्र में भ्रमण करके अपने आंकड़ों को एकत्र करते हैं तो वो हमारी क्या कहलाती है, व्यक्तिगत प्रेक्षण की विधि कहलाती है, जिसमें कि हम खुद किसी क्षेत्र विशेष में जाके अपने क्या करते हैं, वहाँ की एनालिसिस करते हैं और वहाँ के एनालिसिस के माध्यम से अपने आंकड़े कलेक्ट करते हैं। उसके बाद में अपने दूसरा विधि है इसमें गहन साक्षात्कार, जिसमें हम वार्तालाप के द्वारा क्या करते हैं, आंकड़ों को एकत्र करते हैं। इसमें प्रश्नावली का प्रयोग नहीं होता। मैंने अभी आपको बताया था कि जैसे कि आपकी जो क्वेश्चन सीरीज़ होती है, जैसे हम कई प्रकार के क्वेश्चंस रेडी करते हैं तो उन क्वेश्चंस का इसमें प्रयोग नहीं होता। ये अशिक्षित लोगों के लिए गहन साक्षात्कार की विधि बहुत ही उपयोगी रहती है। तीसरी है अपनी प्रश्नावली, जिसमें हम प्रश्नावली तैयार करके अपने आंकड़ों को एकत्र करते हैं, जिसमें आप कई प्रकार के क्वेश्चंस दे देते हैं। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि आपने वहाँ पर किस प्रकार की वहाँ पे सिंचाई होती है, किस प्रकार के वहाँ पे परिवहन के साधन हैं, वहाँ पे खेती-बाड़ी कैसी है, उनके घर में मेंबर्स कितने हैं, बच्चे कितने हैं, वृद्धजन कितने हैं, ये सब हम एक प्रश्नावली के अंदर क्या कर लेते हैं, क्वेश्चंस को तैयार कर लेते हैं और उन क्वेश्चंस को तैयार करके उन प्रश्नावली को उस व्यक्ति विशेष को दे देते हैं, जिससे कि वो अपने आंसर्स उस प्रश्नावली में लिखकर हमें वापस दे दे। तो प्राथमिक आंकड़े वे आंकड़े होते हैं जो हम प्रथम बार संग्रहित करते हैं, जिसकी तीन विधियाँ व्यक्तिगत प्रेक्षण, गहन साक्षात्कार और प्रश्नावली है। आगे हम बात करते हैं इसमें द्वितीयक आंकड़ों की, जो कि आपके कहलाते हैं secondary data. ऐसे आंकड़े जिनका संग्रहण अनुसंधानकर्ता संस्था स्वयं न करके प्रकाशित या अप्रकाशित स्रोत यथा जैसे सरकारी, गैर सरकारी प्रशासन, निजी प्रशासन, पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से प्राप्त करता है। ये आपके क्या कहलाते हैं, द्वितीयक आंकड़े कहलाते हैं। मैंने अभी आपको बताया था कि द्वितीयक आंकड़ों के अंदर स्वयं जो होता है वो अनुसंधान करता स्वयं ना जाकर क्या करता है, वो किसी संस्था या किसी दूसरे व्यक्ति या प्रकाशित या अप्रकाशित स्रोत के माध्यम से आंकड़े कलेक्ट करता है। जैसे प्रकाशित स्रोत में आ जाएंगे आपके सांख्यिकी प्रतिवेदन, सारांश, पुस्तकें आदि। अप्रकाशित स्रोत में आ जाएंगे किसी दूसरे व्यक्ति या संस्था के माध्यम से आपके प्राप्त किए गए आंकड़े। अब हम आगे बात करते हैं सांख्यिकी श्रेणियों की, जो हमारी कहलाती है समंक वाला, मतलब आंकड़ों के एक व्यवस्थित क्रम को ही हम क्या कहते हैं, सांख्यिकी श्रेणी या समंक माला कहते हैं। जिसमें पहला है हमारा गुण धर्म के अनुसार। गुण धर्म के अनुसार हमारी पहली श्रेणी है काल श्रेणी, जिसमें किसका उपयोग किया जाता है, समय का। अगर किसी भी आंकड़े के अंदर आपके हम माध्य, माध्यिका, बहुलक या जो भी सवाल को सॉल्व करते हैं, उस सवाल के अंदर जिन आंकड़ों में आपके इस प्रकार से क्या दिया हुआ होता है, समय दिया हुआ होता है, जैसे इसमें वर्ष दे रखे हैं उन्नीस सौ इकहत्तर, इक्यासी, इक्यानवे, दो हज़ार एक, यहाँ पे इसमें संख्या लाखों में पाँच, चार, सात, एक लाख के लगभग दे रखी है। तो जिस भी आपके आंकड़ों में काल समय का प्रयोग किया जाता है वो आपकी क्या कहलाती है, काल श्रेणी कहलाती है। दूसरी है स्थानिक श्रेणी, भौगोलिक अवस्थिति के आधार पर, जहाँ पर आपके भौगोलिक अवस्थिति, भौगोलिक से संबंधित डेटा या आंकड़े होते हैं वो आपकी कौन सी कहलाती है, स्थानिक श्रेणी कहलाती है। मतलब किसी स्थान विशेष पे जाके वहाँ के भौगोलिक आंकड़े जब आप एकत्र करते हैं, कलेक्ट करते हैं, तो वो आपकी किस श्रेणी में आते हैं, स्थानिक श्रेणी में आते हैं। इसी प्रकार से आपकी होती है परिस्थिति श्रेणी। परिस्थिति श्रेणी के अंदर जो आपके आंकड़े होते हैं, जो आयु, व्यवसाय या जनसंख्या, व्यवसाय के अनुसार जो आपकी जनसंख्या है, आयु के अनुसार आपकी जो जनसंख्या है, इसमें क्या आती है, आपकी परिस्थिति श्रेणी में आती है। जैसे कि ये मैंने एक आपके डेटा दे रखे हैं, इसमें क्रम संख्या एक दो तीन चार पाँच और इसमें आयु वर्षों में लिख दी है तेईस चौबीस पच्चीस पच्चीस सत्ताईस, ठीक है। तो इस प्रकार के आंकड़े जिसमें आयु का उपयोग होता है, या मान लीजिए आपके पिरामिड आरेख बनाते हैं जिसमें हम आयु का उपयोग लेते हैं, आयु संबंधित आंकड़ों का उपयोग लेते हैं, तो आपके किस में आते हैं, वो परिस्थिति श्रेणी में आते हैं। आगे हम बात करते हैं रचना विधि के अनुसार अपनी श्रेणियाँ, जिसमें पहली आपकी आती है Individual series, व्यक्तिगत श्रेणी। मैंने अभी आपको बताया था कि इसमें केवल एक्स श्रेणी दी हुई होती है। जैसे कि इसमें एग्जाम्पल देखिए आप कि कक्षा के प्रत्येक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त प्राप्तांक, जैसे यहाँ पे सात छः छः तीन आठ आठ सात चार आठ, ये आपकी सिर्फ एक्स सीरीज़ दे रखी है। सिर्फ यहाँ पे क्या दे रखी है आपकी एक्स सीरीज़, मतलब इसमें आपके विद्यार्थियों के प्राप्तांक दे रखे हैं, ठीक है। लेकिन अगर कुछ विद्यार्थी या किन विद्यार्थी के प्राप्तांक समान हो, जैसे मान लीजिए आपके दो विद्यार्थी ऐसे हैं जिनके सात सात नंबर है, चार विद्यार्थी ऐसे हैं जिनके आठ आठ नंबर है, तो उनको हमें खंडित श्रेणी के अंदर बदलने के लिए आपका एक्स और वाई श्रेणी लेनी होती है। जैसे कि इसमें एक्स और वाई दोनों श्रेणी दी हुई होती है। जैसे एक कक्षा में आठ अंक लाने वाले तीन विद्यार्थी है तो मूल रूप में जो आठ है वो एक्स हो जाएंगे आपके, और जो आवृत्ति या फ्रिक्वेंसी है वो क्या हो जाएगी आपकी तीन हो जाएगी। जैसे यहाँ पर आपकी एक्स मैंने इधर तीन चार छः सात आठ लिखा है, वाई एक एक दो दो तीन लिखा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देखो कि तीन अंक लाने वाले, जो आपके तीन अंक लाने वाला है वो एक विद्यार्थी है, चार अंक लाने वाले आपका एक विद्यार्थी है, यहाँ छः अंक लाने वाले आपके दो विद्यार्थी है, सात अंक लाने वाले आपके दो विद्यार्थी और आठ अंक लाने वाले आपके तीन विद्यार्थी हैं। तो इस प्रकार से मैंने इस एक्स सीरीज़ को किस में बदल दिया, खंडित श्रेणी में, जिसमें एक्स और वाई दो श्रेणियाँ होती है इस प्रकार से। आगे हम बात करते हैं सतत या अखंडित श्रेणी की, Continuous series की, जिसमें कि आपके वर्ग दे रखे होते हैं। जैसे कि आपके इसमें वर्ग दे रखे हैं, मैंने अभी आपको बताया कि जिसमें प्राप्तांक जैसे आपके इसमें दे रखे हैं दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, और नीचे आपकी फ्रिक्वेंसी के रूप में विद्यार्थी जो है वो फ्रिक्वेंसी के रूप में दे रखी है। तो यहाँ पर आपके आठ, बारह, पंद्रह, चौदह आपकी क्या हो गई, आवृत्ति हो गई। तो ये आपके क्या कहलाते हैं, वर्ग कहलाते हैं, और ये आपकी नीचे वाली क्या कहलाती है, फ्रिक्वेंसी कहलाती है। जहाँ पर आपके वर्ग दे रखे होते हैं वो आपकी कौन सी श्रेणी कहलाती है, अखंडित श्रेणी कहलाती है, जिसको हम Continuous series या सतत श्रेणी भी कहते हैं। आगे आपका है केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, जिसमें हम तीन चीज़ों को लेते हैं, अर्थमेटिक मीन, मीडियन और मोड, समांतर माध्य, मध्यिका और बहुलक। इन तीन चीज़ों को हम किस में लेते हैं, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप में लेते हैं। आगे हम इससे संबंधित और डिटेल में बात करेंगे कि समांतर माध्य क्या होता है, माध्यिका क्या होता है, बहुलक क्या होता है। तो आज आपको जो हमने बात करी है वो आंकड़ों की बात करी है और सांख्यिकी श्रेणियों की बात करी है गुणधर्म और रचना विधि के अनुसार, ठीक है। अब आप इन्हें नोट्स के माध्यम से आप अपने माइंड में क्लिक कीजिए और जितना हो सकता है इससे ज़्यादा से ज़्यादा आप रिवाइज़ करने की कोशिश करेंगे तो आपके माइंड में ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो जब हम आगे इनसे संबंधित अपने सवाल करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे, तो आपको उनको समझने में और आसानी हो जाएगी। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे पिछले वीडियोस को देखने के लिए मेरे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट में जाकर आप ज्योग्राफी से रिलेटेड जो भी आपको वीडियो है वो आपको उसमें ज़रूर मिल जाएंगे, आप उन्हें देखिए। Thank you so much.